हाय एवरीवन, आज हम लोग सिक्स स्टैंडर्ड के सोशल साइंस के fourth lesson early state of political system in India पढ़ने जा रहे हैं। ये आपकी फोर्थ लेसन जो है, मतलब तब की समय की पॉलिटिकल सिस्टम यानी तब के समय की राजनीति कैसे थी और तब राजनीति यानी देश की शासन कैसे चलती थी, उसके बारे में हम अभी पढ़ने जाएँगे। देखो बच्चों, आप लोग जो अभी घर पे हो इतने दिन से, जो पढ़ाई आपकी स्कूल में से बंद है, इसके लिए हम अभी आपके लिए वीडियो बना रहे हैं और ऑनलाइन क्लासेस भी चालू है स्कूल के ज़रिए, लेकिन बहुत से बच्चे जुड़ नहीं पा रहे हो, इसलिए हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि वीडियो के ज़रिए आपके जो चैप्टर्स है उसको पूरे करने। तो कुछ बच्चे वो भी है ऑनलाइन में क्लासेस भी, भी नहीं आ रहे हैं और वीडियो भी नहीं देख रहे हैं, तो बच्चों कैसे होगी आपकी पढ़ाई, तो मानो बंद ही हो गई। तो इसीलिए आपके पेरेंट्स को बोलो या फिर आप खुद भी कोशिश करो, जल्द से जल्द जो वीडियो जाती है उसको सब अच्छी तरह से सुनो, देखो। उसमें मैं क्वेश्चन आंसर भी बना के दे रही हूँ, उसे सब नोट में लिखो और फिर इस चैनल को सब्सक्राइब, सब्सक्राइब कर लो, ताकि आपकी जो वीडियो मैं डालूँगी वो आपकी नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। और इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना। कोई भी प्रॉब्लम है आप इसको कमेंट बॉक्स में लिखना, यहाँ आपको ऑप्शन में होता है। कोई भी प्रॉब्लम है या समझ में कहीं नहीं आया आप उसको भी लिख सकते हो, आपकी पूरी छूट है। वीडियो अच्छा लगा वो भी आप लिख सकते हो, मतलब कोई भी तकलीफ हो आपकी कमेंट में ज़रूर लिखना और सब अपने नाम भी लिखना जो वीडियो देखते हो, ताकि हमें पता चले कौन बच्चे वीडियो देख रहे हैं, क्योंकि हम आपके लिए मेहनत कर रहे हैं और आप लोग कोई भी इस वीडियो को देख नहीं रहे हो, इसलिए हमें भी दुख होती है। हम आपके लिए ये कोशिश कर रहे हैं, नहीं तो हमारे पास कहाँ समय थी कि हम इसके पीछे पड़े और ये सब चैनल वीडियो इसके लिए, हम बस आपके ही लिए ये सब कर रहे हैं। तो बच्चों चलो हम अभी शुरू कर रहे हैं early state of political system in India. We get information about the political system and institution from the Vedas, epics and Buddhist texts. जो हमें इंफॉर्मेशन जो मिल रही है, हमें सूचना मिल रही है पहले की राजनीति कैसे थी, किसके जरिए, कुछ पुराण लिखे गए हैं, कुछ वेदस के जरिए और बुद्धिस्ट धर्म में लिखे गए कुछ पंक्तियों कहानी के जरिए। इन the वैदिक पीरियड और Rig Vedic period the form of statehood was similar to that कबीलाई रूल। ये जो वैदिक समय में हमारा जो स्टेटहुड था, राज्य की जो नीति थी, उसको कबीलाई रूल बोले जाते थे। It's is heads of state rajanya और who was to be elected. जो इसकी मुख्य होते थे वो राजा होते थे जिनको चुना जाता था। Political organisations like Sabha and Samiti existed. तब सभा और समिति की शुरुआत हुई थी। This community was also called Vis. After that different type of political system were implement in India. तभी वो जो कम्युनिटी होती थी, एक गोष्ठी होता था, उसको बीस बोला जाता था। उसके बाद बाद में धीरे धीरे राजनीतिक सिस्टम में, राजनीतिक में बदलाव आई। तो अभी पढ़ेंगे जनपद। जनपद about 1000 BC the earlier state of different clans were established in Punjab and the Ganges river area. तो कम से कम 1000 बीसी में, उससे भी पहले बहुत अलग-अलग तरह की जो क्लान है, जो मतलब आपका जो बीस है, इसकी गठन हुई थी पंजाब और गंगा रिवर एरिया में। These are called जनपद, इसको जनपद बोला जाता था। Janpad was the area of a place of person habitat. जन मीन्स मनुष्य या लोग, पद मीन्स उनके रहने की जगह, इसलिए जनपद पर्सन्स हैबिटेंट्स, जो लोग जहाँ बसवास करते थे। The word janpad use to the sense of state. तो इसको ये जनपद एक्चुअली एक स्टेट के हिसाब से गने जाते थे। एक राज्य जो बोलते हैं तभी उसको जनपद बोला जाता था। Janpad was a state system that was very unique from the clan society of Rigvedic age. Rigvedic के समय में जनपद जो है वही मेन होता था, उसी को ही लेकर एक एरिया की गिनती होती थी। It includes the state of different groups like Kuru and Panchal. ये कुरु एंड पंचल नाम के ऐसे अलग-अलग ग्रुप को लेके बनी थी। तो फिर महाजनपद, around sixth century about sixteen Mahajanapada have been found in India. कम से कम सिक्स्थ सेंचुरी में सोलह महाजनपद की मतलब इंफॉर्मेशन मिली है या फिर तब इंडिया में था बोल के ऐसे पता चली है। Some of these Mahajanapada were republics while some were monarchy type of state. कुछ में लोगों की शासन था और कहीं-कहीं राजा का शासन था। These महा महाजनपद are outline in the following table. इस टेबल में नीचे आपको ये महाजनपद के बारे में बताया गया है। सिक्सटीन महाजनपद, यहाँ सिक्सटीन महाजनपद की नाम दिए गए हैं। Number one two three four करके सीरियल नंबर है और उनकी कैपिटल क्या था और करंट लोकेशन। अब भी ये सब जगह आपको तो पता है, हमारी जो लोकेशन थी, कोई भी जगह जमीन जो है वो कभी बदलती नहीं, लेकिन इसकी नाम की जो प्रचलन था अभी वो वर्तमान समय में उसकी नाम क्या है ये करंट लोकेशन में बता रहा है। तो Ang, Champa east Bihar, Vajji, Vaishali north Bihar, Malla, Kushinara area near Gorakhpur Uttar Pradesh, Kashi, Varanasi, Varanasi Uttar Pradesh, Magadh, Girivraj या राजगृह साउथ बिहार, कौशल, श्रावस्ती, अयोध्या या अवध उत्तर प्रदेश, Basta, Kaushambi area near Prayagraj और Uttar Pradesh, Chedi, Sukhamati the region between Yamuna Narmada central area, Panchal, Ahichchhatra या चंपलिया, बयदु एरिया नियर बरेलिया या Uttar Pradesh, Suren, Mathura region near Mathura या Uttar Pradesh, Kuru, Indraprastha region near Delhi and Meerut, Assam Asmaka, Pudhania on the bank of Godavari river. Avanti, Ujjaini region Malwa, Matsya, Biratnagar region near Jaipur Rajasthan, Gandhara, Taxila region near Peshawar Rawalpindi, Kamboj, Lajpur region near south west Kashmir. According to the book Anu Uttaraka या Nikarnya written in the Pali, Pali language, there are 16 Mahajanpad in post Vedic period. Vedic period से पहले ऐसे 16 या वैदिक पीरियड में ऐसे 16 महाजनपद की मतलब गठन हुई थी। Some of important tribes are shown in the maps. इस मैप में भी उसकी सब ये बताया गया है, कहाँ वो सब था, उसकी जो लोकेशन है इस मैप में बताई गई है। तो इसको अपने घर पे मैप को ध्यान से देखना। फिर मोनार्ची या state system. The state in which the king was chief was called monarchy. जो राज्य में राजा मेन थे, मुख्य थे, उसको मोनार्ची बोला जाता था। Among the Janpad of this time there was competition for power which mainly consist of four powerful state, Magadh, Kosal, Basta, Avanti, in which Magadh eventually becomes famous as a powerful. तभी के समय में जो पावर के लिए मतलब, उम, सत्ता के लिए कंपटीशन थी, उनमें से चारों के बीच में सबसे ज़्यादा कंपटीशन था वो है मगध, कौशल, बस्तर, अवंती। और मगध जो है सबसे पावरफुल था इनमें। फिर आए Magadh. At the time of Buddha in monarchy state system Magadh became powerful Mahajanapada. सबसे महाजनपद था Magadh. Three powerful dynasty ruled over Magadh.
ये मगध तब के समय में तीन ऐसे पावरफुल या शक्तिशाली राजपूत इसके ऊपर शासन किए थे। तो इसमें Haryanka dynasty, Bimbisara was founder of this dynasty, headquarter और capital of Magadha was Rajgriha, which was situated on the bank of Ganga and Son river. तो बिंबिसार जो है इस डायनेस्टी की, इस वंशधर की जो फाउंडर्स थे या स्थापना किए थे, और इसकी हेडक्वार्टर जो है, मुख्यशाला जो है, मुख्य कार्यशाला जो वो था राजगृह में, और वो बैंक ऑफ गंगा और सन रिवर के निकट में है। After him his son Ajatashatru came to power and made Pataliputra और पटना his capital. उनके मौत के बाद उनके पुत्र अजातशत्रु पावर में या क्षमता में आ या फिर शासन में आने के बाद पाटलिपुत्र या पटना जो अभी का जो पटना है उसको अपने कैपिटल या राजधानी बनाए। He fought war with Vajji union and defeated Licchavi. In this way he extend the rule of Magadha. वो युद्ध करके जो भज्जी के यूनियन जो थे राज्य का उनको परास्त किए थे, और फिर उनके साथ जो लिंच भी थे उनको भी परास्त किए थे, और इसके साथ वो अपने राज्य को बढ़ाए थे। फिर आए Nag dynasty. Nag dynasty came to power after Haryanka dynasty which is include king named Shishunaga who was associated with Buddha religion. फिर हिरण्यक डायनेस्टी के मतलब थोड़ी सी कमज़ोर पड़ने के बाद फिर नग डायनेस्टी जो है वो आपके मगध में पावर में आ गया, और शिशुनाग जो है उसके राजा थे और वो बौद्ध धर्म को मानते थे। फिर आए Nanda dynasty. Nanda dynasty established by महा महान पद्मना पद्मनंद वाज मोस्ट पावरफुल। उसमें जो नंद डायनेस्टी के महापद्मनंद जो थे वो बहुत पावरफुल थे। Mahapadmananda is considered to be the first Indian emperor. वो सबसे बड़ी किंग जो है एक राज्य के राजा कहलाते, लेकिन एम्परर सम्राट जो है वो बहुत सारे छोटे छोटे राज्य को जो शासन करते उनको बोले जाते। तो इस इस हिसाब से महापद्मानंद जो है सबसे भारतीय सम्राट पहले थे। During his time Magadha had became the most powerful state of India. उनके समय में मगध बहुत शक्तिशाली थी। At the time of Alexander's invasions of India Magadha was ruled by king named Dharmanand Nanda dynasty. फिर जब अलेक्जेंडर आए थे इंडिया, तब मगध धर्मानंद नामक एक नंद डायनेस्टी के राजा के हाथ में शासित होता था। तो ये था हमारी जो मोनार्ची। उसके बाद रिपब्लिक जो है इसको हम नेक्स्ट वीडियो में सेकंड पार्ट में पढ़ेंगे। तो आज के ये वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा और आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को एक बार दो बार देखना ताकि आपको पूरी अच्छी तरह से समझ में आ गए आ जाए। Thank you for watching me.